आधरणी किसान भायों पंजाब सुगर मिल में आपका बहुत बहुत स्वागत आईए हम आपको पेड़ी प्रबंद के बारे में दिखाते हैं कि जिस प्लाट में रेटून मेनेजमेंट पूरी तरह से किया गया है यह गन्ने के प्लाट है इसका आप देखिए जो है यह स्री पेड़ी प्रबंद में इसमें रेटून मेनेजर चलाया गया है जिसको आप स्ट्रेवल सेवर कहते हैं तो रेटून मेनेजर जो इसमें चलाया गया है उसके बारे में आप देखिए जो है कि इसमें पूरे खेत में रेटून मेनेजर चलाने से आपको क्या लाव मिला कल्ल पुरे गन्य की बढ़वार जो एक जैसे निकले है तो एक जैसे ग्रोथ है गन्य की बढ़वार है वो भी बहुत अच्छा है और इसमें आपने खाद में क्या डाला इसमें खरपतवार पूरा नियंत्रण हो गया क्या इसके लिए कुछ डाले थे कैसे इसके लिए उसके लिए इसमें खरपतवार नहीं जुताई नहीं होते हैं और देखिए खरपतवार के बारे में हमारा यह कहना है कि जो भी खरपतवार है तो बहुत सारे खरपतवार तो मेट्री ब्यूजीन से मर जाते हैं और मेट्री ब्यूजीन के साथ अगर आपने टूफोर्डी का भी प्रयोग कर दिया तो चोड़ी पत्ती वाले खरपतवार मतलब यह है किना को चहता है इसको आप चोर है पूरा घरपतवार चोर चिते बीच में रहता है और फिर इसमें टेलरिंस हो जाते हैं और यह खरण लो से कंपटीशन बहुत तगड़ी से करता है खाद वह गयरा को जो फर्टलाइजर से नियुट्रियंट से उनको बहुत तेजी से खेचता है इसका विकास और बढ़वार बहुत तेजी से होता है यह देखिए आप देख लिए इसका नाम यहां लोकल भासा में इसको आप भ गन्य के आसपास है जहां पर हल आप नहीं चला सकते हैं तो वहां पर इसको आप पानी चलाईए और लेवर लगा करके इसको छोटी कुदाल से खोद के निकाल देंगे उजी तंदर बहुत इससे पूरी तरह से नश्ट हो जाएगा और क्योंकि यह नान सेलेक्टिव हर्व जादा से जादा प्रतेकर में आपका उत्पादन आए यही हमारा लक्ष है और आप ज्यादा पैदवार लेते रहें देखिए खुडवा गन्ना है इसमें अपकी वार ज्यादा पैदवार लेने की कोसिस हम लोग कर रहे हैं कि कम से कम 600 पैदावार बढ़ी हैं कम से कम 800 लि खुड़ नबस्कार